हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज मैं इस cardigan के पार्ट फोर की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले मैंने आपके साथ border की, फिर इसे design की और पीछे वाले पल्ले में मोढे की कटाई हमने कैसे करनी है, वो design को कैसे set करना है, ये तीनों पार्ट मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अब आगे वाले पार्ट में हमने इस border को designer button पट्टी बनाएंगे इसके साथ उसे, और ऊपर design को कैसे set करना है, button होल कैसे बनाना है, ये सारा कुछ मैं आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। तो वैसे तो आपको देखिए ये design भी बनाना आता है, ये border भी बनाना आता है, लेकिन फिर भी button पट्टी के साथ इसे कैसे set करना है ये सारा कुछ मैं आज की वीडियो में बनाऊंगी। बात कर लेते हैं पहले फंदों की। तो फंदे जैसे हमने इस पीछे वाले पार्ट में 110 फंदे रखे थे, 110 फंदे अगर जोटों में बात करें तो 55 फंदे बनते हैं, ठीक है। तो आगे वाले पल्ले में भी हमने जैसे पीछे 110 रखे हैं तो आगे वाले पल्ले में भी 55 फंदे वो हो गए और 10 फंदे हमने button पट्टी के लिए, तो टोटल ये मैंने 65 फंदे रखे हैं यहाँ पर। तो 65 फंदे रखने के बाद अब इसकी फर्स्ट रो है, ठीक है। तो फर्स्ट रो में देखिए जैसे आपको पता ही है, एक साइड में देखिए हमने राइट में button पट्टी रखनी होती है और एक साइड में हमने पीछे लेफ्ट में, एक में आगे और एक साइड में पीछे रखनी होती है, बस ये याद रखिएगा। तो पहली बार हम जो बना रही हूँ मैं ये, ये आगे आप पहले देख लीजिए कि हम designer जो border बना रहे हैं ये कैसे बना रहे हैं। तो इसमें इस फर्स्ट फंदे को पहले हमने सीधा बना लेते हैं क्योंकि फर्स्ट रो है ये हमारी। फिर धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक उतार देंगे, एक उल्टा बनाएंगे, एक उतारेंगे, एक उल्टा बनाएंगे, एक उतारा, एक उल्टा बनाया, एक उतारा, फिर से एक उल्टा। तो ये देखिए दो चार छः आठ दस फंदे हो गए ये हमारे। धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करते हुए बाकी के सारे फंदे हमने ऐसे उल्टे उल्टे ही बना लेने हैं ऐसे, क्योंकि यहाँ पर border को हमें नीचे से बेस देने के लिए दो रो हमें ऐसे ही बनानी होती है, एक सीधी तरफ से एक और उल्टी तरफ से। तो ये रो पहले ऐसे बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। सीधी तरफ से मैंने रो कंप्लीट कर ली है। अब उल्टी तरफ से देखिए, उल्टी तरफ से ये सारे फंदे हम उल्टे बनाएंगे। इस button पट्टी वाले फंदों को भी हमने उल्टा ही बना लेना है। button पट्टी वाले हर रो में फंदे उल्टी तरफ से उल्टे ही डलेंगे, क्योंकि यहाँ पर इन फंदों पर design आएगा। border बनाते समय, ऊपर design बनाते समय design डालेंगे, लेकिन button पट्टी वाले फंदों को ये ग्यारह फंदे होंगे हमारे, दस फंदे तो सिंपल एक फली वाला फंदा, ये टोटल ग्यारह फंदे हो जाएंगे जो हमारे हर रो में उल्टे ही आएंगे, उल्टी तरफ से। सीधी तरफ से design डलेगा लेकिन उल्टी तरफ से हमने इन्हें उल्टा ही बनाना है।
तो ये रो भी हम ऐसे ही सिंपल उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब यहाँ से हमने पहले अपने button पट्टी वाले फंदे बनाने हैं। ये हमारे design की फर्स्ट रो है, ठीक है। तो पहले फंदे को तो हमने उतार लिया। पहले फंदे को उतारने के बाद ये वाला फंदा हमने पहले बनाया था, इस फंदे को हम उतारेंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, जिसे बुना था ना इसे उतार लिया, इसे देखिए हमने उतारा था, इसे उल्टा बना लेंगे। अब इस फंदे को हमने बुना था, इसे उतार लेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे और इस फंदे को उतार लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, दूसरी तरफ करते हुए इस सीधे फंदे को बिना बुने हमने ऐसे ही उतार लेना है। अब धागा अपनी तरफ करना है, ये एक, ये दो, दो फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं, ठीक है। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, यहाँ से हमने एक फंदा उठा लेना है, इस तरह से ऐसे धागा उठा लेंगे जिसे हमने फंदा बनाना है, ठीक है। ये एक, दो, तीन और ये चार, ये चार फंदे हमारे सीधे हो गए। एक फंदा यहाँ से उठा लिया, तीन फंदे ये वाले, ये टोटल चार फंदे सीधे बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो। अब यहाँ पर तीन फंदों का हमने तीन का एक करना है, इस तरह से तीन का एक, फिर से दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन फंदे सीधे और एक फंदा हम यहाँ से फिर से उठाएंगे, यहाँ से एक फंदा उठा लेंगे, इसे सीधा बना देंगे। तो ये टोटल हमारा पंद्रह फंदों का design है ना, इन्हीं पंद्रह फंदों को हमने रिपीट करते जाना है। दोबारा से रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, यहाँ से ये वाला धागा उठा लेंगे, उठाने के बाद इसे सीधा बनाएंगे। ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार, ये चार फंदे हमारे सीधे हो गए। धागा अपनी तरफ, दो उल्टे। अब यहाँ पर फिर से तीन फंदों को एक साथ करेंगे, तीन का एक, ये दो, ये तीन। अब यहाँ पर तीन का एक कर देंगे। तीन का एक करने के बाद ये एक, ये दो फंदे उल्टे, ठीक है। अब धागा दूसरी तरफ फिर से ये एक, ये दो, ये तीन फंदे सीधे और यहाँ से एक फंदा उठाएँगे जिसे सीधा बना देंगे इस तरह से। धागा अपनी तरफ, फिर से दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, यहाँ से ये वाला धागा उठाएँगे, इसे सीधा बना देंगे। ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर से ये एक, ये दो और ये तीन फंदों को तीन का एक कर देंगे। एक, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक, दो, तीन फंदे सीधे, यहाँ से ये वाला धागा उठाएँगे, इसे सीधा बना देंगे। अब धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। ये दो, चार, छः, सात फंदे हैं हमारे पास, इन पर भी हम आधी डब्बी बना देंगे यहाँ पर। तो यहाँ से पहले हमने एक धागा उठाया, उसे सीधा बना लिया, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, ठीक है। अब यहाँ पर दो का एक कर देंगे इस तरह से, ठीक है। ये आधी डब्बी डल गई यहाँ पर। आप चाहो तो इन सात फंदों को सीधा बनाना चाहो सीधा भी बना सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ से आधी डब्बी शुरू कर ली है। अब ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये एक, दो, तीन, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे सीधे, ठीक है। धागा अपनी तरफ, ये चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे। उल्टी तरफ से जो फंदे हमें जैसे दिखाई दे रहे हैं ना वैसे ही बनाते जाना है। दो फंदे सीधे बनाने के बाद फिर से चार फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। फिर धागा दूसरी तरफ कर लेना है, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ, ये चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा दूसरी तरफ चार फंदे उल्टे बनाने के बाद देखिए ये दो फंदे सीधे हैं जिन्हें सीधा बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ, ये दस फंदे हैं हमारे button Patti के जिन्हें हमने उल्टा ही बना लेना है। इस तरह से। अब सीधी तरफ से देखिए फर्स्ट फंदे को पहले उतार देंगे। अब ये दस फंदे हमने अपने button Patti के बनाने हैं। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को हमने पहले उतारा था, इसे उल्टा बना लिया, इसे देखिए बनाया था, इसे उतार लिया, ठीक है। इसे फिर से उल्टा, इसे उतार लेंगे, इसे उल्टा बनाएंगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ करते हुए इस सीधे फंदे को ऐसे उतार लेंगे, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे हैं जिन्हें उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब यहाँ से ये वाला एक धागा उठाया, उठाने के बाद इसे सीधा बना लिया। ये एक, ये चार फंदे ये वाले सीधे हैं। ये टोटल पांच फंदे हमारे पास ये सीधे बनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ कर लेना है हमने। धागा अपनी तरफ करते हुए ये एक फंदा उल्टा और यहाँ पर तीन फंदे हैं, तीन का एक कर देंगे। फिर से एक फंदा ये उल्टा। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, चार फंदे सीधे बना लेंगे और एक फंदा यहाँ से फिर से हमने ऐसे उठा लेना है। देखिए ये वाला एक फंदा उठाया, इसे भी सीधा बना दिया। ये टोटल पांच फंदे हमारे सीधे हो गए। फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, यहाँ से फिर से ये वाला धागा देखिए ऐसे उठा लेना है, यहाँ से ये वाला धागा, ठीक है, और इसे सीधा बना देना है। एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा, यहाँ पर तीन का एक कर देंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे और यहाँ से ये उठाया हमने, इसे सीधा बना दिया। अब धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, ये दूसरा फंदा भी उल्टा, ठीक है। ये बीच वाले दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, यहाँ से ये वाला धागा उठाया, इसे सीधा बना दिया। एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा और यहाँ पर तीन का एक कर देंगे। फिर से ये एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे। अब यहाँ से ये वाला ऐसे धागा उठाएंगे, इसे सीधा बना देंगे, धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। यहाँ से ये वाला फंदा उठाया, इसे सीधा बना दिया, ये एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, सॉरी ये पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा और यहाँ पर लास्ट में दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद अब उल्टी तरफ से ये दो फंदे सीधे, एक और ये दो, दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ, ये पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये दो फंदे सीधे हैं, इन्हें सीधा बना लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, पांच। फिर धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे। जो फंदे हमें जैसे दिखाई दे रहे हैं उल्टी सिलाई में हर बार हमने फंदों को वैसे ही बनाते जाना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, पांच फंदे उल्टे, तीन, चार, पाँच। धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। अब धागा अपनी तरफ करते हुए दस फंदे उल्टे, एक, ये button पट्टी वाले हमारे दस फंदे उल्टे बना लेंगे।
अब आ गए सीधी रो में। सीधी रो में देखिए ये button Patti हमारी designer बन रही है, ठीक है। बहुत सुंदर button Patti बनेगी ये। ये लूज भी नहीं होती है, ऐसे ही बनती है, बहुत प्यारी। फर्स्ट फंदे को उतारा, धागा अपनी तरफ कर लिया। अब ये वाला फंदा उल्टा बनाया था, इसे देखिए हमने उतार लेना है। ये उतारा था, इसे उल्टा बना लेंगे। अब इसे बनाया था, इसे उतार लेना है। जो नहीं बनाया था उसे उल्टा बनाना है। देखिए इसे बनाया था ना, इसे उतार लेना है, इसे उल्टा बना देना है। इसे उतारा, इसे उल्टा, इसे उतार लेंगे। अब धागा दूसरी तरफ किया, ये फंदा हमने उतार लिया, ये फली वाला फंदा, ठीक है। अब धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे ये उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। यहाँ से ये वाला धागा उठाया, इसे सीधा बना लिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ यहाँ पर तीन का एक कर देंगे। अब धागा दूसरी तरफ फिर से ये पहले पांच फंदे सीधे बनाएंगे, फिर एक फंदा यहाँ से हमने उठा लेना है, तो ये टोटल छः फंदे हमारे ऐसे सीधे बन जाएंगे। ये वाला धागा हमने ऐसे यहाँ से उठा लिया, इसे सीधा बना लेंगे, ठीक है। अब धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, फिर से यहाँ से धागा उठाया, इसे सीधा बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागा अपनी तरफ यहाँ पर तीन का एक करेंगे। फिर धागा दूसरी तरफ यहाँ पर फिर से पांच फंदे पहले सीधे बना लेंगे, फिर एक फंदा यहाँ से उठा लेंगे हम, यहाँ से ये वाला ऐसे इसे सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ, ये एक, ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, फिर से इसे धागे को ऐसे उठाया, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ यहाँ पर तीन का एक कर देंगे। धागा दूसरी तरफ, ये पांच फंदे सीधे। अब यहाँ से ये वाला धागा उठाया और इसे सीधा बना देंगे। धागा अपनी तरफ, फिर से ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये वाले धागे को उठाएंगे, इसे सीधा बना देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये छः, छः फंदे सीधे। लास्ट में यहाँ पर दो का एक कर देंगे इस तरह से।
इस तरह से देखिए ये सीधी तरफ से हमारा बनकर आएगा। ये button Patti इस तरह से बनेगी और ये design हमारा ऐसे। इसी design को हमने चार बार ऐसे ही रिपीट करना है, जैसे हमने पीछे वाले पार्ट में किया है ना, वैसे ही सेम इसे चार बार आगे रिपीट करना है। तो पहले उल्टी रो बना लेते हैं। उल्टी रो में देखिए ये एक फंदा सीधा, फिर ये वाले उल्टे, ये दो सीधे, ये उल्टे, ये एक फंदा सीधा, ऐसे करते हुए ये पूरी रो कंप्लीट कर लीजिए। अब ये दो फंदे सीधे बनाने के बाद ये फली वाला एक फंदा है, पहले हम इसे उल्टा बना देंगे। अब यहाँ पर हमने अपना button होल बनाना है, ठीक है। button होल आप उल्टी तरफ से या सीधी तरफ से कैसे भी बना सकते हो। मैं यहाँ से उल्टी तरफ से button होल बनाऊंगी। तो ये एक, दो, तीन, चार फंदे पहले उल्टे बनाए। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद सिलाई पर ऐसे बल दे लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर दो का एक कर देंगे इस तरह से। दो का एक करने के बाद बाकी के सारे फंदे ये उल्टे इस तरह से। अब सीधी तरफ से हमने सेम वैसे ही अपना design डालना है। इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे। धागा अपनी तरफ करने के बाद अब इस फर्स्ट फंदे को पहले उल्टा बनाएंगे, इसे उतार लेंगे, इसे उल्टा बनाएंगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बनाएंगे, इसे उतार लेंगे, इसे उल्टा बनाया, इसे उतारा, इसे उल्टा बनाया, धागा दूसरी तरफ, इस फंदे को उतारा। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा button होल बन गया इस तरह से button पट्टी में, ठीक है। यहाँ पर इस तरह से। अब आगे का design जैसे मैंने आपको बताया है सेम वैसे ही आपने रिपीट कर लेना है। border आपको बनाना आता ही है क्योंकि पिछले वाले पल्ले में आपने बनाया हुआ है, और जितनी बार आपने पीछे वाले पल्ले में रिपीट किया है सेम उतनी बार ही हमने आगे वाले पार्ट में भी रिपीट करना है। तो मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ आपको। जैसे हमने पीछे वाले पार्ट में चार बार border को रिपीट किया था ना, आगे भी हमने वैसे ही सेम टू सेम ये बनाकर रेडी कर लिया है। अब जैसे इस साइड में हमने यहाँ पर button पट्टी रखी है, अगली जो हम दूसरी साइड बनाएंगे ना उसमें हमने इधर button पट्टी रखनी है और इधर हमने सिंपल ऐसे border बनाना है, ठीक है। आपने इस बात का जरूर ध्यान रखना है, अगर दोनों साइड आप button पट्टी एक ही साइड रख लोगे ना तो मुश्किल हो जाएगी, फिर पल्ला बनाकर आपको उधेड़ना पड़ेगा। तो इस बात का आपने ध्यान जरूर रखना है।
तो एक साइड में ही पहले border को set करना थोड़ा सा समझना होता है, दूसरी साइड में बिल्कुल आसान होता है। जैसे हमने देखिए यहाँ पर design डाला है, आपने यहाँ से शुरू कर लेना है बस design को, ऐसे ही फंदों को बिल्कुल इसी तरह से आपने डालते जाना है। पहले जैसे इसकी फर्स्ट रो में तो ये फंदे हमारे उल्टे ही आएंगे, तो ये पहले मैं उल्टे फंदे बना लेती हूँ। ये सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बनाया, बस मैंने ये ग्यारह फंदे रख लिए, ठीक है। इन ग्यारह फंदों में एक फंदा तो जो हमारा ये वाला सीधा फली वाला चल रहा है ना, ये वाला फंदा बनेगा, तो इस फंदे को पहले हम सीधा बना देंगे, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा बना लिया, एक उतार देंगे इसे, फिर इसे उल्टा बनाएंगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बनाया, इसे उतार दिया, इसे उल्टा बनाया, इसे उतारा, इसे उल्टा बना दिया। अब धागा दूसरी तरफ करते हुए इस फर्स्ट फंदे को सीधा बना देंगे इस तरह से। अब उल्टी तरफ से तो आपको पता ही है, एक फंदा उतारिए और ये पूरी रो हम उल्टी उल्टी बना लेंगे इस तरह से, ये पूरी रो उल्टी। अब border की मैंने इस साइड आपको ना एक रो ही बनाकर दिखाऊंगी, फिर मैंने ये आपको बताकर दिखाया हुआ है, पीछे वाले पल्ले में भी दिखाया था, border तो आपको आता ही है। तो यहाँ पर मैं एक रो और बनाकर दिखाऊंगी, आपने वैसे ही आगे set करते जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने दो का एक किया, फिर दो फंदे ये उल्टे, ठीक है। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे बनाने के बाद अब यहाँ से ये वाला ऐसे धागा उठाएंगे, इसे सीधा बना लेंगे, ये चार फंदे सीधे हो गए। फिर धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब यहाँ से ये वाला ऐसे धागा उठाया, इसे सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन, ये चार फंदे सीधे हो गए। धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे बनाए। अब यहाँ पर तीन का एक कर देंगे, फिर दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन फंदे सीधे। अब यहाँ से ये वाला धागा उठाया, इसे सीधा बना देंगे, धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, फिर से यहाँ से ये धागा उठाया, इसे सीधा बना दिया, ठीक है। ये एक, दो, तीन, ये टोटल हमारे चार फंदे सीधे हो गए, एक उठाया था, तीन फंदे ये सीधे। अब धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, यहाँ पर फिर से तीन का एक कर देंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे। अब यहाँ से उठाएंगे धागे को और सीधा बना देंगे। धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, फिर से यहाँ से ये वाला धागा ऐसे उठाया और इसे सीधा बना लिया। एक, दो, तीन, चार, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, यहाँ पर तीन का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन फंदे सीधे। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद देखिए यहाँ से ये वाला धागा उठाया, इसे सीधा बना दिया, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये फली वाले फंदे को बिना बुने ऐसे ही उतार लेना है हमने। अब धागा अपनी तरफ करना है। ये फंदा पहले हमने उल्टा बनाया था, इसे उतार लिया, इसे उल्टा बनाएंगे, इसे उतार लेंगे, इसे उल्टा बनाएंगे, इसे उतार लेंगे, इसे उल्टा बनाएंगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे, इसे उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ करते हुए ये लास्ट का फंदा सीधा। अब इसी तरह से अपने border को बनाते जाना है। देखिए जैसे हमने यहाँ पर दो फंदे उल्टे बनाए हैं ना button Patti के पास, आप यहाँ पर एक फंदा उल्टा बना सकते हैं अगर आप यहाँ पर लास्ट में एस स्टिच रखना चाहते हैं तो, नहीं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। इस तरह से भी देखिए ये बहुत सुंदर बनकर आया है। देखिए इस तरह से बहुत प्यारा लग रहा है। तो इस तरफ भी मैं सेम ऐसे ही border बना लेती हूँ। दोनों साइड में देखिए border मैंने बनाकर रेडी कर दिया है, इधर से भी और इधर से भी, ठीक है। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर अपना design डालना है। तो सबसे पहले button Patti वाले design को हम बना लेंगे। अब फिर से वही ये फंदा उल्टा, इस बुने हुए फंदे को उतारेंगे और नेक्स्ट फंदे को उल्टा बना लेंगे। इसे उतारेंगे, इसे उल्टा, इसे उतारा, इसे उल्टा, इसे उतारा, इसे उल्टा। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस फंदे को उतारेंगे। जैसे कि आपको पता ही है, इस design को बनाने के लिए हमने नाइन नाइन के मल्टीपल से फंदे डालने हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। पीछे वाले पल्ले में भी हमने एक फंदा अपना ये एक्स्ट्रा डाला था, बढ़ाया था यहाँ पर, ठीक है। तो अब हमने क्या करना है, देखिए इस फंदे को उतारने के बाद धागा अपनी तरफ, दो फंदे ये उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये बीच में चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, ये पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे और ये पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। फिर धागा दूसरी तरफ, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। लास्ट में देखिए यहाँ से हमने एक फंदा उठाया, क्योंकि ये दो फंदे उल्टे, एक, दो, फिर धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा। तो ये design की वीडियो पहले मैंने आपके साथ शेयर की हुई है। यहाँ पर design मैं दोबारा दोबारा से आपके साथ शेयर नहीं करूँगी। मैंने ये एक रो आपको बनाकर दिखाती है, इसी तरह से एक रो मैं इस तरफ भी आपको बनाकर दिखा देती हूँ। तो design आपका स्टार्ट हो जाएगा जब, तो आगे तो आप बना ही लोगे, क्योंकि मैंने पहले सेकंड पार्ट में पूरा ये design डिटेल से बताया हुआ है। अगर नहीं देखा है तो वहाँ पर जाकर देखिए प्लीज़। तो ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा उल्टा। अब यहीं से एक फंदा उठा लेंगे और इसे भी ऐसे उल्टा बना देंगे। जो हमने एक फंदा उठाना था यहाँ से उठा लिया, ठीक है। अब धागा दूसरी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे। पांच फंदे सीधे बनाने के बाद चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। फिर धागा दूसरी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। ऐसे ही करते हुए हमने पूरी रो ये बनाकर अपनी कंप्लीट कर लेनी है। चार फंदे उल्टे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो यहाँ तक हम ऐसे ही बना लेंगे, ठीक है। पांच फंदे सीधे, चार उल्टे, पांच सीधे, चार उल्टे।
पांच फंदे सीधे बनाने के बाद अब लास्ट के ये दो फंदे हमारे उल्टे, और आगे जैसे हम अपना button Patti वाला design बना रहे हैं ये फंदा उतारेंगे, इसे बनाएंगे, ऐसे ही करते हुए हमने ये रो कंप्लीट कर लेनी है। तो design आपको आता ही होगा, नहीं आता है तो सेकंड पार्ट देखिए, क्योंकि पीछे वाला पल्ला भी आपने बनाना ही होगा, तो उसमें आपने अपनी साइज़ के अकॉर्डिंग कितने फंदे डालने हैं ये सारा कुछ मैंने डिटेल में बताया हुआ है। तो आज मैंने देखिए आगे वाले पल्लों में कैसे हमने button होल वगैरह रखना है, कैसे हमने बनाना है, ये सारा कुछ मैंने आपके साथ शेयर कर लिया है। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो अभी Channel को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। फिर मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.